अध्याय बाईस, द अकाउंट ऑफ चुंडा-द मेटल फोर्जर। राजगाह के शोर मचाने वाले शहर में चुंडा नाम का एक प्रतिभाशाली धातु जालसाज एक बुनियादी लेकिन संतुष्ट जीवन के साथ आगे बढ़ा। अपने आह्वान की कठिनाइयों के बावजूद चुंडा ने अपने काम में आराम और उत्साह का पता लगाया, सक्षम हाथों से धातु के जटिल टुकड़े बनाए। किसी समय राजगाह में Gautam Buddha की उपस्थिति के बारे में अंतर्दृष्टि पूरे शहर में तेजी से फैल गई। धातु जाली बनाने वाले का दिल रुचि के साथ मिश्रित हो गया और वह अपने दिन प्रतिदिन के कार्यों में मोहित होने के बावजूद समझदार की अंतर्दृष्टि की तलाश में आकर्षित महसूस कर रहा था। जैसे ही सूरज आसमान के नीचे गिरा और शहर ने रात की शांति को गले लगा लिया, चुंडा उन जंगलों की ओर बढ़ा जहां Gautam Buddha रहते थे। सहानुभूतिपूर्ण ऋषि के लिए उनका हृदय विनम्रता और पूजा से भर गया। Gautam Buddha एक बोधि वृक्ष के नीचे बैठे, जो उनके शिष्यों से घिरा हुआ था, जो सावधानीपूर्वक उनके महत्वपूर्ण पाठों पर ध्यान देते थे। चुंडा आश्चर्य की भावना के साथ करीब आया, उसकी आंखें ऋषि के मानवीय रूप से मिलती थी। अत्यंत विनम्रता के साथ चुंडा ने Gautam Buddha के सामने उनके उपहारों और दिशा की तलाश में झुक गए। उन्होंने समझदार की अंतर्दृष्टि के लिए अपने सम्मान और उन्नत से प्राप्त करने की अपनी लालसा को व्यक्त किया। Gautam Buddha ने अपने हृदय में सच्चाई को महसूस करते हुए चुंडा पर ऊर्जावान रूप से मुस्कुराया। उन्होंने स्मिथ का अपने साथ बैठने के लिए स्वागत किया, जो इस विनम्र खोजकर्ता को अपने सबक सिखाने के लिए उत्सुक थे। जैसे जैसे रात बीतती गई, Gautam Buddha की उपस्थिति, क्षणभंगुरता, सब कुछ समान होने और आंतरिक सद्भाव और स्वतंत्रता के मार्ग के बारे में बात करते हुए चुंडा ने वफादार विचार के साथ ध्यान दिया। धातु के जालसाज का दिल ऋषि की महत्वपूर्ण अंतर्दृष्टि के लिए खुल गया और वह सबक से गहराई से प्रभावित हुआ। Gautam Buddha के शब्दों में चुंडा ने अपने लोहार आवान की नीरस दिनचर्या से ऊपर उठकर जीवन पर एक और दृष्टिकोण पाया। Gautam Buddha ने चुंडा को एक चित्रण दिया, जो संबंध और अलगाव के विचार पर एक महत्वपूर्ण उदाहरण था। उन्होंने एक प्रतिभाशाली कुम्हार के बारे में चर्चा की, जिसने अविश्वसनीय समर्पण और विशेषज्ञता के साथ सुंदर बर्तन बनाए। कुम्हार ने उनकी अभिव्यक्तियों की सराहना की और उनमें भारी निवेश किया, इस विश्वास पर टिके रहे कि वे उनके मूल्य और व्यक्तित्व की विशेषता है।
एक समय पर एक ऋषि पास से गुजरे और कुम्हार का उसके बर्तनों से संबंध देखा। ऋषि ने एक कोमल मुस्कान के साथ कहा, बर्तनों की भव्यता पृथ्वी में नहीं है, बल्कि उनके अंदर के शून्य में है। यह रिक्ति उन्हें सहायक और महत्वपूर्ण बनाती है। कुम्हार बुद्धिमानों के शब्दों से उलझन में था, जो उनके वास्तविक महत्व को समझने के लिए अयोग्य था। ऋषि ने आगे कहा, बर्तनों की तरह आपके वास्तविक मूल्य के झूठ बाहरी दुनिया में नहीं, बल्कि आपके दिल के अंदर के शून्य में है। अलगाव को अपनाएं और आप स्पष्ट स्वतंत्रता का पता लगा लेंगे। जैसे ही चित्रण समाप्त हुआ, चुंडा का हृदय Gautam Buddha के पाठों के पीछे के महत्वपूर्ण सत्य से गूंजने लगा। उन्होंने समझा कि वास्तविक स्वतंत्रता भौतिक दुनिया से संबंध छोड़ने और आंतरिक शून्य और सद्भाव को अपनाने में निहित है। बड़ी प्रशंसा के साथ चुंडा ने Gautam Buddha के सामने झुककर अपनी अंतर्दृष्टि के लिए अपनी गहरी पूजा व्यक्त की। उन्होंने हाल ही में खोज की गई दिशा और सहनशीलता की भावना को महसूस किया, यह समझते हुए कि एक व्यक्ति के रूप में उनका मूल्य बाहरी उपलब्धियों में नहीं बल्कि आंतरिक सद्भाव और अलगाव में निहित है। उस दिन से आगे चुंडा ने खुद को उन्नति के मार्ग के लिए समर्पित कर दिया, अपने आह्वान की कठिनाइयों से ऊपर उठने और अपने दिल के अंदर आराम और स्वतंत्रता का पता लगाने की कोशिश की। लोहार चुंडा और Gautam Buddha के साथ उनकी मुठभेड़ की कहानी पूरे राजगाह और उससे आगे तक फैल गई। आत्मखोज और आंतरिक परिवर्तन की उनकी यात्रा ज्ञान के मार्ग पर चलने वाले साधकों के लिए प्रेरणा की किरण बन गई। आने वाले अध्यायों में Gautam Buddha के जीवन के सबक और उनके ज्ञान की परिवर्तनकारी शक्ति की कहानी सामने आती रहेगी, जो चुंडा जैसे साधकों को सत्य और मुक्ति के असीम क्षेत्रों की ओर ले जाती है। अध्याय 22 की नैतिकता लोहार चुंडा की कहानी हमें बाहरी लगावों से खुद को अलग करने और आंतरिक शांति और पूर्ति प्राप्त करने का महत्व सिखाती है। यह हमें याद दिलाता है कि वास्तविक मूल्य और मुक्ति भौतिक दुनिया से मान्यता प्राप्त करने के बजाय आंतरिक खालीपन और संतुष्टि को अपनाने से आती है। यह कहानी हमें Gautam Buddha की शिक्षाओं का पालन करते हुए सच्चे ज्ञान और आंतरिक परिवर्तन की तलाश करने और अपने दिलों में सांत्वना और मुक्ति पाने के लिए प्रेरित करती है।